नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel G K by Sunil sir में। आज दोस्तों आप सभी के लिए यहाँ पर कल आयोजित हुई स्टेनोग्राफर की एग्जाम का जो जीके का पेपर है उसके कुछ क्वेश्चन जो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और उन्हीं के उन्हीं क्वेश्चनों को लेकर मैं आप सभी के सामने यहाँ पर उपस्थित हुआ हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को स्क्रीन पर दिख रहा है, मैं यहाँ पर आपसे कमेंट नहीं चाहूँगा, लेकिन आप बीच में अगर देना चाहें तो कमेंट दे सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं आपको इस पेपर के सभी जो आंसर हैं वो फटाफट करवाने वाला हूं। तो आप सभी दोस्तों को नमस्ते, आप सभी को राम राम, आप सभी को गुड इवनिंग। और आप सभी यहाँ पे जुड़ चुके हैं, स्वागत है आप सभी का। जैसा भी मुझे पेपर मिला तो आप मुझे जल्दी से बता दीजिए कि ये पेपर जो आपको मिला है, पेपर जो आपको दिखाई दे रहा है, ये क्या आपको सही दिख रहा है क्वेश्चन इसमें? गुड इवनिंग आप सभी को, राम राम आप सभी को, नमस्ते आप सभी को। Sports king zero point six Dinesh Baimal, स्वागत है आपका। आज आप पहली बार जुड़ रहे हैं। हाँ, गुड इवनिंग आप सभी को, राम राम, नमस्ते आपको भी सुनता है। तो सभी दोस्त यहाँ पे जुड़ चुके हैं, एक बार मुझे जल्दी से बता दें कि आपको ये क्वेश्चन स्पष्ट दिखाई दे रहे हैं। महावीर सिंह गुलसास, क्या क्वेश्चन आपको स्पष्ट दिखाई दे रहे हैं? जो यहाँ पर क्वेश्चन कल हुई एग्जाम, तो स्टेनोग्राफर की एग्जाम है, उसके क्वेश्चन यहाँ पर मैं लेकर आया हूं। साफ नहीं दिख रहा, अपने मोबाइल की क्लियरिटी को एक बार बढ़ाएं और देखिए आप सभी के सामने आज का आपका पहला क्वेश्चन जो है, नवंबर दो हज़ार बीस में राजस्थान के मुख्यमंत्री ने अपनी तरह से पहले अंग दान स्मारक का वर्चुअली उद्घाटन कहां पर किया गया? अगर आपको नहीं दिख रहा है तो मैं उनके नाम यहां पर बोल रहा हूं, मैं यहां पर बोल रहा हूं। तो इस क्वेश्चन का आंसर दोस्तों यहां पर होगा जयपुर। नवंबर दो हज़ार बीस में राजस्थान के मुख्यमंत्री ने अपनी तरह के पहले अंगदान स्मारक का वर्चुअली जो उद्घाटन है वो कहां से किया गया था? जयपुर से किया गया था। चलिए कोई बात नहीं, दिनेश आपकी दूसरी आईडी है, जल्दी से अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन आपके सामने है, राजेंद्र कुमार भंडारी जो हाल ही में चर्चा में थे, किस पुरस्कार के विजेता है? इनमें से कौन? जैसे यहां पर पहले से कुछ टिक आपको दिखाई दे रहे हैं, मुझे जहां से पेपर मिला ये उसके द्वारा किए गए, लेकिन आप, आपको यहां पर मैं सही आंसर दे रहा हूं। नहीं दिख रहा है तो ऐसा क्या नहीं दिख रहा है? राजेंद्र कुमार भंडारी जो हाल ही में चर्चा में थे, किस पुरस्कार की विजेता है? तो दोस्तों यहाँ पे आंसर ए होगा, सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंध पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस। तो ये यहां पर पुरस्कार उनको दिया गया। चलिए अगला क्वेश्चन, एक्सरसाइज डेजर्ट नाइट दो हज़ार इक्कीस जो भारत और फ्रांस के मध्य हवाई सैन्य अभ्यास हुआ था, जिसका नाम क्या था? नाम इसका याद रख लें आप क्योंकि पूछा जा सकता है। एक्सरसाइज डेजर्ट नाइट दो हज़ार बीस, ये अब तो दिखना चाहिए, मुझे तो बिल्कुल साफ दिखाई दे रहा है। आपके नेटवर्क पर प्रॉब्लम प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन मुझे यहां पे बिल्कुल स्पष्ट दिख रहा है, एकदम साफ दिख रहा है मुझे यहां पर।
तो एक्सरसाइज डेजर्ट नाइट दो हज़ार इक्कीस भारत और फ्रांस के मध्य हवाई सैन्य अभ्यास का आयोजन जनवरी दो हज़ार इक्कीस में किस स्थान पर हुआ? तो दोस्तों ये राजस्थान के जोधपुर जिले में आयोजित हुआ है। इनको दोनों टाइप से आप याद कर ले। बिल्कुल महावीर सिंह आपका आंसर बिल्कुल यहाँ पे सही है, मिस्टर जाट का आंसर भी सही है। ये भी पूछ सकते हैं कि भारत और फ्रांस के मध्य हवाई सैन्य अभ्यास का नाम क्या दिया गया, तो ये याद कर ले एक्सरसाइज डेजर्ट नाइट दो हज़ार इक्कीस उसको नाम दिया गया था, ठीक है। और आयोजन कब हुआ तो ये भी आपको याद रखना, ये इसका आयोजन जनवरी दो हज़ार इक्कीस में हुआ है। ये बात भी आपको दोस्तों यहां पर याद रखनी है। चलिए अगले क्वेश्चन का जवाब दीजिए। नेक्स्ट साइड में है इधर एक बहुत ही शानदार क्वेश्चन आप सभी के सामने। किस संस्थान ने इंडिया इनोवेशन इंडेक्स का द्वितीय संस्करण जारी किया? इनमें से कौन सी संस्था है, किस संस्था ने इंडिया इनोवेशन इंडेक्स का दूसरा संस्करण जारी किया? तो इसका आंसर यहां पे ए होगा, नीति आयोग ने अपना दूसरा संस्करण जारी किया है। नीति आयोग दोस्तों यहां पर आंसर होगा कि किस संस्था ने इंडिया इंडिया इनोवेशन इंडेक्स जो है उसका दूसरा संस्करण नीति आयोग के द्वारा जारी किया गया। हाँ, बस आप कमेंट ना करें, आप आराम से सुनते जाएं, आप सुनते जाएं यहां पर। और मुझे साथ में आप ये बता दें कि अपने चैनल से कौन कौन से क्वेश्चन आए थे। आप नीचे लिखेंगे जरूर कि ये क्वेश्चन, आप ये लिखेंगे नीचे कि ये क्वेश्चन अपने चैनल में पहले भी बताया जा चुका है, ये आपको बताना पड़ेगा। बाकी आपको कमेंट नहीं करने हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, कौन कौन से क्वेश्चन अपने चैनल से आए वो देखना आप आज। जनवरी दो हज़ार इक्कीस में संपन्न डब्ल्यू एच ओ की कार्यकारी बोर्ड की अध्यक्षता किस देश ने की है? तो जनवरी दो हज़ार इक्कीस में आयोजित संपन्न हुई थी W H O World Health Organization के कार्यकारी बोर्ड की अध्यक्षता दोस्तों भारत के द्वारा की गई है। ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। विजेंद्र सिंह राम राम, आपको भी, आप भी यहाँ पे जुड़ चुके, स्वागत है आपका। और, और दोस्तों को शेयर कर दें फटाफट, आप शेयर करने में लगे रहे साथ में। चलिए अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर आप सभी के सामने। एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस को किस संस्था ने अपना तिरसठवां स्थापना दिवस मनाया? तो ये भी पूछ सकते हैं कि तिरसठवां स्थापना दिवस कब मनाया, तो ये एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस को मनाया गया और इसका आंसर होगा बिल्कुल राइट, डी आर डी ओ के द्वारा मनाया गया। किसके द्वारा मनाया है? डी आर डी ओ के द्वारा मनाया गया। तो यहां पे बी आंसर सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने, आई you see का पूर्ण रूप क्या है? दोस्तों यहाँ पे आई you see का पूरा नाम पूछा गया है, जो हाल ही में काफी चर्चा में था, इसका पूरा नाम क्या है? तो दोस्तों इसका नाम है यहां पर इंटरकनेक्ट यूजेज चार्ज। ये यहां पे सी आंसर बिल्कुल सही होगा कि इंटरकनेक्टेड यूजेज चार्जर जो है ये इसका आंसर बिल्कुल सही होगा, सी आंसर यहां पे बिल्कुल राइट होगा। चलिए अगले क्वेश्चन का जवाब दीजिए। अब आपको बिल्कुल साफ दिखेगा, ये पी डी एफ थोड़ी बिल्कुल अच्छी है, यहां पर यहां पे क्लियरिटी आई आपके सामने। वर्तमान केंद्रीय बजट में घोषित मित्रा योजना किस क्षेत्र से संबंधित है? कि वर्तमान केंद्रीय बजट जो घोषित किया गया, हाँ उसको उसमें मित्रा जो योजना है वो किससे संबंधित है, ये क्वेश्चन एग्जाम में आया। और ये दोस्तों है ये कृषि से संबंधित योजना है। किससे संबंधित है ये योजना? कृषि से संबंधित है। तो इसका भी आपको यहां पर ध्यान रखना है, ये कृषि से संबंधित मित्रा योजना कृषि से संबंधित है। चलिए अगला क्वेश्चन, भारत के वर्तमान नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कौन है, ये आपको बताना। देखिए वर्तमान का पूछा गया यहां पर, वर्तमान का पूछा है कि नियंत्रक और महालेखा परीक्षक जिसको आप कैग कहते हो वो कौन है? तो दोस्तों वो है गिरीश सी मुर्मू। सी आंसर यहाँ पे होगा। वर्तमान में नियंत्रक और महालेखा परीक्षक जो है वो कौन है? गिरीश सी मुर्मू है। तो ये आंसर यहाँ पे बिल्कुल राइट होगा। चलिए अगला क्वेश्चन, राफेल फाइटर जेट जिसने छब्बीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस की गणतंत्र दिवस फ्लाई पोस्ट में हिस्सा लिया, वह किस देश से भारत ने खरीदा है? मतलब कहने का अर्थ ये कि राफेल फाइटर जो जेट विमान है वो भारत ने कौन से देश से खरीदा है, उसका आंसर आपको यहां पर बताना है। तो ये किससे खरीदा गया था? ये फ्रांस से खरीदा गया था। ये आंसर यहां पे बिल्कुल राइट होगा। हाँ, ये आंसर फ्रांस से खरीदा गया है। चलिए अगला क्वेश्चन, भारत की अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का इक्यावनवां संस्करण सोलह से चौबीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को यहां पर आयोजित हुआ। पूछा गया है कहां पर आयोजित हुआ है कि भारत की अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का इक्यावनवां संस्करण। अब क्वेश्चन को किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है। कब मनाया गया? तो सोलह से चौबीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को मनाया गया था। कौन से नंबर का? इक्यावनवीं नंबर का मनाया गया था। तो ये मनाया गया था कहां पर? गोवा की राजधानी पणजी में इसे मनाया गया था। कुमार सज्जन स्वागत आपका, आज आप पहली बार जुड़ रहे हैं, प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और यहाँ पर क्वेश्चन का आंसर देखते रहिए आप। जो कल आयोजित हुई कौन सी स्टेप स्टेनोग्राफर की जो एग्जाम है उसमें देखिए शानदार क्वेश्चन, वर्तमान में चल रही कोरोना महामारी है उससे जुड़ा हुआ क्वेश्चन है, आ सकता है आप फिर से एग्जाम में आ सकता है। कोविड नाइनटीन संक्रमण से बचाव के टीके को इस तापमान पर रखा जाना चाहिए कि कोविड नाइनटीन से बचाने के लिए संक्रमण को बचाने के लिए जिस टीके की खोज की गई है वह कितने तापमान पर रखा जाना चाहिए ताकि वो खराब नहीं हो। तो दोस्तों वह दो से आठ डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पर उसको जाना चाहिए। तो यहां पे इस क्वेश्चन का आंसर सी बिल्कुल राइट होगा, तो दो से आठ डिग्री सेंटीग्रेड। चलिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन, नेपा का उद्योग किसके लिए प्रख्यात है? नेपा उद्योग है वो उसमें से किसके लिए विख्यात है, किसके लिए चर्चा में रहता है, तो ये आपको यहां पर बताना है। तो दोस्तों नेपा जो है वो अखबारी कागज उद्योग के लिए जाना जाता है। किसके लिए? अखबारी उद्योग जो है उसके लिए जाना जाता है नेपा। चलिए अगला क्वेश्चन है फिर से, किस सेल में, किस चट्टान में सिलिका का प्रतिशत पचपन से पैंसठ प्रतिशत होता है? इसमें से कौन सी सेलें हैं? चार सेल यहां पर दी गई है, इनमें से कौन सी में सिलिका की जो मात्रा है वो पचपन से साठ प्रतिशत तक होती है? तो दोस्तों वह होती है अधिसिलिक सेल। सी आंसर यहां पे होगा, कौन सी होती है? अधिसिलिक सेल होती है। तो ये इसका आंसर यहां पे होगा। चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर, इनमें से कौन हिमालय नदी प्रणाली का हिस्सा नहीं है? आपके सामने चार नदियों के नाम दिए गए हैं, इनमें से कौन सी है जो हिमालय नदी प्रणाली का भाग नहीं है? तो दोस्तों देखिए सिंधु निकलती है, ब्रह्मपुत्र भी हिमालय से निकलती, हिमालय से बहती है, और गंगा है ये भी हिमालय से बहती है। लेकिन गोदावरी तो दक्षिण भारत में बहती है, प्रायद्वीपीय भारत में बहती है। मोनिका शर्मा गुड इवनिंग आपको भी, आप भी यहाँ पे जुड़ चुके, स्वागत है आपका। तो गोदावरी यहाँ पे क्या होगा? आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन, गांधी सागर वन्य जीव अभ्यारण्य निम्न में से कहां पर स्थित है? तो गांधी सागर वन्य जीव जो अभ्यारण्य है वो भारत के मध्य प्रदेश में स्थित है। तो यहां पर सी आंसर बिल्कुल राइट होगा। तो गांधी सागर वन्य जीव अभ्यारण्य मध्य प्रदेश में, दोबारा भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। इनमें से कौन भारत की खरीफ की फसल है? आपके सामने कुछ रबी की फसलें और कुछ खरीफ की फसलें दी गई है। आदिल पहाड़ियान, गुड इवनिंग आपको भी, आप भी यहाँ पे जुड़ चुके, स्वागत है आपका। कल आयोजित हुई स्टेनोग्राफर की जो एग्जाम है उसका ये पेपर है और उसी को मैं हल करवा रहा हूं यहाँ पर। तो इनमें से कौन सी है जो भारत के खरीफ की फसल? तो बाजरा को आप अच्छे प्रकार से जानते हो दोस्तों, इसको खरीफ की फसल के रूप में बोया जाता है। आंसर बिल्कुल राइट चल रहा है आप सभी का। चलिए अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी अनुसंधान संस्था निम्न में से कहां पर स्थित है? तो राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी अनुसंधान संस्था दोस्तों नागपुर में स्थित है, जो महाराष्ट्र में स्थित है, नागपुर महाराष्ट्र में। देहरादून नहीं होगा, देहरादून में एक अलग संस्था है, राष्ट्रीय वन पर्यावरण संस्था है, वो देहरादून में है, लेकिन राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी अनुसंधान जो संस्था है वो महाराष्ट्र के नागपुर में स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है? तो दिए गए जो है इनमें से सबसे सबसे जो लंबा है वो कौन है? नेशनल हाईवे नंबर चार। सोनू जिलवा गुड इवनिंग आपको भी, आप भी यहाँ पे जुड़ चुके हैं, स्वागत है आपका। तो एन एच चौवालीस जो है इन सभी में दिए गए में सबसे लंबा है। बिल्कुल पेपर मिस्टर जाट इजी है, आप तो देखते जाएं, इजी है बिल्कुल। चलिए अगला क्वेश्चन दूसरी साइड में ले रहे हैं, फिर से एक शानदार क्वेश्चन। देखिए ये एक ज्योग्राफी से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है और ज्योग्राफी में आता है ये क्वेश्चन अक्सर कि एक अनुपात पचास हजार के पैमाने पर एक नक्शे पर खींचा गया एक सेंटीमीटर भूमि पर क्या प्रदर्शित करेगा? तो दोस्तों यह भूमि पर पांच किलोमीटर को प्रदर्शित करेगा। ठीक है, इसको आप दूसरे तरीके से इसको अगर वक्त मिलेगा तो उस हिसाब से बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर, ये अलग प्रकार से होगा। तो एक अनुपात पचास हजार के पैमाने पर एक नक्शा खींचा गया एक सेंटीमीटर भूमि पर क्या प्रदर्शित करेगा? तो वह पांच किलोमीटर की दूरी को नक्शे पर प्रदर्शित करेगा। भुवनेश जोशी स्वागत आपका, बिल्कुल आंसर सही है। चलिए अगला क्वेश्चन, विश्व पर्यावरण दिवस निम्न में से कब मनाया जाता है? तो विश्व पर्यावरण दिवस दिवस है ये बिल्कुल पांच जून को मनाया मनाया जाता है और फिर से एग्जाम में आ गया, हर साल किसी एग्जाम में आता है विश्व पर्यावरण दिवस, तो पांच जून को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस। निम्न में से भारत का सबसे शुष्क स्थान कौन सा है? देख लीजिए यहां पर अगर आप कहोगे, आप कहेंगे कि सर स्थान नहीं दिया, जिले का नाम दिया गया है, तो क्वेश्चन को देखिए आप यहां पर क्वेश्चन में सभी जिलों के नाम दिए गए हैं और इन जिलों में सबसे शुष्क जो है वो कौन है? जैसलमेर आंसर होगा, तो बी बिल्कुल राइट होगा। मनोज चौधरी समसपुर आपका आंसर बिल्कुल राइट है। पूनम आपका आंसर सही है, जैसलमेर होगा निम्न में से भारत का सबसे शुष्क स्थान। ये क्वेश्चन अपने चैनल से आया है, आप लोगों ने नहीं बताया लेकिन मैंने बता दिया है, अपने चैनल पर देख लेना, ये क्वेश्चन वहां पर दिया हुआ है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा राज्य नर्मदा बेसिन का हिस्सा नहीं है? नर्मदा नदी बेसिन का जो है वो इसमें से कौन शामिल नहीं है? तो आप इसमें देखेंगे तो दोस्तों इसमें महाराष्ट्र शामिल नहीं है, ये क्योंकि मध्य प्रदेश से होकर तो गुजरती है, नर्मदा का नीर आता है, गुजरात से होकर भी ये बहती है, इसका मतलब महाराष्ट्र जो है नर्मदा बेसिन में नहीं आता, नर्मदा नदी घाटी परियोजना में जरूर आता है। अगर आप नर्मदा में पूछते कि नर्मदा नदी घाटी परियोजना में कौन कौन से राज्य शामिल होते हैं तो उसमें महाराष्ट्र शामिल होता है, लेकिन नदी बेसिन में ये शामिल नहीं है। इस बात का आपको ध्यान रखना, कितना कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन है कि नदी घाटी परियोजना में तो शामिल है लेकिन नदी बेसिन में शामिल नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्षेत्रफल के अनुसार दिए हुए जिलों का सही अवरोही क्रम कौन सा है? घटते हुए क्रम में पूछा गया, सबसे बड़ा जिला फिर छोटा फिर छोटा पूछा गया है, तो क्रम से दिया गया है। राजस्थान का सबसे बड़ा जैसलमेर है, उसके बाद में पश्चिम में नागौर है और उसके बाद में कौन है? टोंक। तो ऑप्शन यहाँ पे सी राइट होगा, एक दो तीन वाला ऑप्शन यहाँ पे सही होगा, सी आंसर बिल्कुल राइट आप सभी का। चलिए अगला क्वेश्चन, सन अठारह ईस्वी में किस विद्वान ने पहली बार वर्तमान राजस्थान के लिए राजपूताना नाम का उपयोग किया? बता दीजिए, लिख दीजिए। क्या ये क्वेश्चन अपने चैनल से नहीं आया? अपने चैनल पे हिस्ट्री में दिया हुआ है, अपने चैनल से ये क्वेश्चन पूछा गया है। अठारह सौ ईस्वी में जॉर्ज थॉमस के द्वारा, किन के द्वारा? जॉर्ज थॉमस के द्वारा राजस्थान के इस क्षेत्र के लिए राजपूताना शब्द का प्रयोग किया गया है। ठीक है, रायथान तो कर्नल जेम्स टोड ने किया था, ध्यान रखना, रायथान शब्द है उसका प्रयोग कर्नल जेम्स टोड ने किया था, लेकिन राजस्थान के क्षेत्र के लिए राजपूताना शब्द का प्रयोग जॉर्ज थॉमस ने अठारह सौ ईस्वी में किया। तो बी आंसर बिल्कुल राइट है। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सी अरावली श्रृंखला की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है? इनमें से कौन है बता दीजिए। तो बिल्कुल आया है, नीचे लिखिए आप कि ये क्वेश्चन अपने चैनल से आया है, ये बात लिखिए आप नीचे। और गुरु शिखर जो है ये इनमें से सबसे अरावली की ऊंची पर्वत चोटी है और राजस्थान की भी सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। ये क्वेश्चन भी अपने चैनल से पूछा जा चुका है, ये भी आया है। और भी देखते जाएं कितने क्वेश्चन अपने चैनल से आए हैं, आप देखते जाएं। अगर आपको विश्वास नहीं होता तो मेरे से आप मांग सकते हैं, मैं आपको स्क्रीनशॉट भेज सकता हूं कि ये क्वेश्चन अगर नहीं आए हो तो। अमृता देवी विश्नोई पुरस्कार किस क्षेत्र के लिए दिया जाता है? तो ये दिया जाता है वन्य जीव संरक्षण के लिए। तो बिल्कुल बी आंसर यहां पे होगा। बताएं मुझे कि यह क्वेश्चन अपने चैनल से आया है, बिल्कुल ये क्वेश्चन भी आया है कि अमृता देवी विश्नोई पुरस्कार है ये वन्य जीव संरक्षण के लिए दिया जाता है। गुड इवनिंग आपको भी विनोद बुडानिया। चलिए अगला क्वेश्चन आंसर दीजिए फटाफट, देखते जाइए कौन कौन से आए हैं। राजस्थान के किस जिले में जलोढ़ मृदा पाई जाती है? यह क्वेश्चन भी अपने चैनल से आया है, बिल्कुल अपने चैनल से आया है। और भरतपुर, क्योंकि पूर्व का जो मैदानी प्रदेश है, अरावली के पूर्व में अलवर, भरतपुर, धौलपुर, कराली, सवाई माधोपुर, दौसा, टोंक का जो क्षेत्र है, जयपुर का जो क्षेत्र है, यहां पर किस प्रकार की मृदा पाई जाती है? जलोढ़ प्रकार की मृदा पाई जाती है। यहां पर नदियों के द्वारा बहाकर लाई गई जलोढ़ मृदा का जमाव हुआ है, इसलिए यहां पर कैसी मृदा पाई जाती है? जलोढ़ मृदा पाई जाती है। तो ये क्वेश्चन भी अपने चैनल से आया। और अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के किस भाग में तांबे के पुराने प्रचुर भंडार पाए जाते हैं? तो कौन सा क्षेत्र है? तो दोस्तों राजस्थान के झुंझुनू जिले का खेतड़ी क्षेत्र है, जो तांबे के प्राचीन और प्रचुर भंडार यहां से प्राप्त होते हैं।
सुनील कुमार गुड इवनिंग आपको भी। और यह क्वेश्चन भी अपने चैनल से पूछा गया है, अगर नहीं हो तो मैं आपको स्क्रीनशॉट भेज सकता हूं, मांग सकते हो आप मेरे से। ये क्वेश्चन भी अपने चैनल से आया है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान के किन जिलों में सबसे ज्यादा आरक्षित वन क्षेत्र है? आरक्षित, रक्षित और वर्गीकृत वनों को कुछ विभाजन किया गया है और यहां पूछा गया कि सबसे ज्यादा आरक्षित वन कौन से क्षेत्र में है। तो दोस्तों यहां पे इसका आंसर बिल्कुल सही है, उदयपुर और चित्तौड़गढ़ यहां पे आंसर आएगा। उदयपुर और चित्तौड़गढ़ में आरक्षित वनों का क्षेत्र सबसे ज्यादा है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने, इनमें से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? कि कौन सा जोड़ा है जो इसमें से सही नहीं है? जवाई बांध पाली में स्थित है, जिसको मारवाड़ का अमृत सरोवर कहा जाता है, जो जवाई नदी पर स्थित है। राणा प्रताप सागर बांध चित्तौड़गढ़ में स्थित है, भराव क्षमता की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा बांध मानते हैं, चंबल नदी पर स्थित है। उमेद सागर बांध भीलवाड़ा में, लेकिन माही बजाज सागर बांध देखिए यहां पर आप डी ऑप्शन को देखिए, माही बजाज सागर बांध कहां पे स्थित है? तो ये बांसवाड़ा में स्थित है, खांदू गांव जो बांसवाड़ा है वहां पर स्थित है माही बजाज सागर बांध, ये डूंगरपुर में स्थित नहीं है। चलिए आप ये क्वेश्चन अपने चैनल से पूछा गया है, इनमें से कौन सी राजस्थान की भेड़ की किस्म नहीं है? ये क्वेश्चन भी अपने चैनल से आप बता क्यों नहीं रहे, चैनल से आए हैं बिल्कुल ये क्वेश्चन। इनमें से कौन सी राजस्थान की भेड़ की किस्म नहीं है, मतलब नस्ल नहीं है, कौन सी है? तो बर्बरी नहीं है, क्योंकि बर्बरी किसकी नस्ल है? ये बकरी की नस्ल है, बकरी की नस्ल है बर्बरी। बर्बरी जो है वो किसकी नस्ल मानी जाती है? ये बकरी की नस्ल है दोस्तों, तो इसको भी आपको यहां पर ध्यान रखना है। चलिए अगला देखिए आपके सामने कुछ इस टाइप के प्रश्न आजकल एग्जाम में पूछे जाते हैं। पूरा क्वेश्चन आपको यहाँ पे स्पष्ट दिखा रहा हूं। पक्षी अभ्यारण्य, ताल छापर, बाघ परियोजना, केवला खाना, काला हिरण अभ्यारण्य, रणथंबोर। जोड़ा बनाइए और दिए गए कूट में सही उत्तर का चुनाव करिए। तो पक्षी अभ्यारण्य कौन सा है? एक में बी होगा, तो बिल्कुल एक में बी यहां पर मिल रहा है और यहां पर भी मिल रहा है, लेकिन कौन सा सही होगा? बाघ परियोजना, रणथंबोर, दो में सी मिल रहा है, लेकिन ये पहला ऑप्शन तो यही कट हो गया। अब इसका मतलब ए और काला हिरण के लिए ताल छापर चूरू का प्रसिद्ध है, तो डी आंसर बिल्कुल राइट होगा, बी सी ए यहां पे आंसर बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिए। निम्न में से राजस्थान के किस जिले में सबसे ज्यादा गेहूं उगाया जाता है? तो यहां पे आंसर बी बिल्कुल राइट होगा, राजस्थान के श्री गंगानगर जिले में सबसे ज्यादा गेहूं उगाया जाता है। दोस्तों ध्यान रखें, क्षेत्र के हिसाब से पूछ सकते हैं, उत्पादन के हिसाब से पूछ सकते हैं। यहां पर क्षेत्र के हिसाब से पूछा गया तो गंगानगर जिला का यहां यहां क्या होगा आंसर बिल्कुल राइट होगा। चलिए, निम्न सभी राजस्थान की रबी की तिलहन है सिवाय एक को छोड़कर। देखो क्वेश्चन को पूरा पढ़ेंगे तब आपका आंसर यहाँ पे राइट आएगा। देखो लास्ट में लिखा है कि एक को छोड़कर सिवाय। निम्न में सभी राजस्थान की रबी की फसलें हैं लेकिन एक को छोड़कर, वो कौन है जो रबी की फसल नहीं है? तो दोस्तों वह कौन है? मूंगफली है। डी आंसर यहाँ पे होगा। मूंगफली जो है की फसल है, ये खरीफ की फसल है, ये रबी की फसल नहीं है। बाकी अलसी, तोरिया, सरसों और तारामीरा ये सभी क्या है? रबी की फसलें मानी जाती है। तो डी आंसर यहाँ पे बिल्कुल राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन, राजस्थान के किस पड़ोसी राज्य का चंबल परियोजना में हिस्सा है? तो चंबल नदी घाटी परियोजना में राजस्थान के कौन से राज्य का हिस्सा है? तो आपको पता है चंबल का उद्गम मध्य प्रदेश से होता है, उसमें गांधी सागर बांध बना हुआ है। और चंबल नदी घाटी परियोजना में किसका संबंध है, किसका हिस्सा है? मध्य प्रदेश का हिस्सा इसको माना जाता है। तो सी आंसर बिल्कुल राइट होगा। चलिए अगला क्वेश्चन, लघु उद्योग स्थित है, इनमें से कौन है जो चमड़ा आधारित लघु उद्योगों के लिए जाना जाता है? तो दोस्तों वह कौन है? राजस्थान की जयपुर और जोधपुर है, ये दोनों चमड़ा उद्योग के लिए जाने जाते हैं। तो यहां पे इसका आंसर क्या होगा? सी बिल्कुल आंसर राइट होगा, बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन, राजस्थान में मिट्टी मिट्टी मतलब टेराकोटा की मूर्ति बनाने का मुख्य कला केंद्र कौन सा है? तो वह मोलेला। और मोलेला कहां पे स्थित है? ये राजस्थान के राजसमंद में स्थित है। राजसमंद का मोलेला नामक जो स्थान है ये मिट्टी की मूर्तियां बनाने में एक प्रसिद्ध क्षेत्र है राजस्थान का, और टेराकोटा के लिए ये जाना जाता है प्रसिद्ध क्षेत्र। तो यहाँ पे मोलेला बिल्कुल आंसर सही होगा। अकुला रंगाई छपाई में है, टांकला दरी बनाने में है और शाहपुरा फड़ चित्रण में अपनी पहचान रखता है। बिल्कुल रबी को उन्नालू कहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, वर्तमान में राजस्थान में कौन सी संस्था उद्योगों के लिए मूलभूत सुविधाएं मुहैया कराती है, उपलब्ध कराती है? तो वह कौन सी संस्था है? वह राजसीको संस्था है। कि वर्तमान में राजस्थान में कौन सी संस्था उद्योगों के लिए मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध करवाती है? तो ये राजसीको संस्था है जो ऐसा कार्य करती है। और देख लेना ये क्वेश्चन अपने चैनल पे पहले दिया हुआ है, सेम आया है, एकदम से सेम यहां पर आया है। चलिए अगला क्वेश्चन, ऊर्जा पार्क कहां पर स्थापित किया जा रहा है? सबसे पहला तो भड़ला जोधपुर में स्थापित किया गया, लेकिन दूसरा है वो कहां पर? तो ये नोख जैसलमेर में स्थापित किया जा रहा है। ये करंट का क्वेश्चन यहां पर पूछ लिया राजस्थान के उद्योगों से जुड़ा हुआ, ये भी आप देख सकते हैं, दी सेम अपने चैनल पे आपको मिलेगा। ये नोख जैसलमेर में स्थापित किया जा चुका है या किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान की पहली प्रत्यक्ष लाभ अंतरण योजना कौन सी है? इनमें से कौन है? कुछ चार योजनाओं के यहां पर आपके सामने नाम दिए, तीन योजनाएं हैं, भामाशाह योजना, किशोरी शक्ति योजना, लाडली योजना। तो दोस्तों यहाँ पे आंसर होगा प्रत्यक्ष लाभ अंतरण जो योजना है वो कौन सी है? भामाशाह योजना है। तो ए आंसर यहाँ पे बिल्कुल राइट होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आप सभी के सामने, जनगणना दो हज़ार एक के अनुसार निम्नलिखित में से किस जिले की जनसंख्या सबसे ज्यादा है? तो आंसर डी होगा। राजस्थान में सबसे ज्यादा जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? जयपुर है। सबसे ज्यादा जनसंख्या जयपुर में रहती है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये चैनल से आया अपने क्वेश्चन, वो बताते नहीं हो आप, नीचे लिखते नहीं हो। संजय कड़वासरा राम राम, आपको भी स्वागत है आपका, आप भी यहाँ पे जुड़ चुके हो। निम्न में से राजस्थान के किस पहाड़ी किले को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल नहीं किया गया? कि इनमें से कौन सा वह पर्वतीय दुर्ग है जिसको यूनेस्को की विश्व धरोहर की सूची में शामिल नहीं किया गया है? तो वह तारागढ़ का किला है जो अजमेर में स्थित है और इसको इसमें शामिल नहीं किया गया है। ठीक है, तो सी आंसर यहाँ पे बिल्कुल क्या होगा? राइट होगा। चलिए अगले क्वेश्चन का जवाब दीजिए। कानड़देव प्रबंध किसके द्वारा रचित है? अपने चैनल से पूछा गया क्वेश्चन है, क्यों भाग रहे हो, कहां जा रहे हो? कानड़देव प्रबंध किसके द्वारा रचित है? तो ये पद्मनाभ के द्वारा रचित है। दी सेम अपने चैनल से आया है और दिया हुआ था, तो पद्मनाभ के द्वारा लिखी गई है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन से मेले और उनके मनाने के महीने का जोड़ा सही नहीं है? एक तरफ मेले का नाम दिया है और दूसरी तरफ दिया कि कौन से महीने में मनाया जाता है। आप सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है, प्लीज आप एक एक बार अपने दोस्तों को शेयर कर दें और भी लोगों को यहाँ पर जुड़ने का प्रयास करें। खाटू श्याम जी का मेला अभी चला फाल्गुन में, पुष्कर का मेला कार्तिक माह में लगता है, एकादशी से लेकर शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तक लगता है। बाबा रामदेव जी का मेला श्रावण माह में नहीं लगता, तो इसका मतलब यहाँ पे आंसर क्या होगा, सी होगा, क्योंकि इस मेले का आयोजन भाद्रपद माह में होता है, भादवे के महीने में होता है, श्रावण के महीने में नहीं होता। तो सी आंसर यहाँ पे बिल्कुल क्या होगा, राइट होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, शायद स्पष्ट नहीं दिखेगा क्योंकि पीडीएफ थोड़ी स्पष्ट नहीं है मेरे पास। निम्न में से राज्य का कौन सा लोक नृत्य प्रसिद्ध तौर पर स्नेक स्नेक चार्मर डांस के लिए जाना जाता है? स्नेक चार्मर डांस के लिए, स्नेक स्नेक का मतलब आ गया सर्प, इंग्लिश में दिया केवल स्नेक चार्मर डांस, तो स्नेक का मतलब सर्प होता है, सर्प मतलब कौन, कालबेलिया। कौन से नृत्य संबंधित है? यह प्रसिद्ध कालबेलिया नृत्य के बारे में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से सभी शैलियां ढूंढाड़ चित्रकला स्कूल के अंतर्गत आती है सिवाय पूछा गया है कि आपके सामने चार ऑप्शन दिए, उसमें से तीन शैली ऐसी है जो ढूंढाड़ स्कूल से संबंधित है, संबंध रखती है, लेकिन इसमें से एक चित्रकला शैली ऐसी है जो ढूंढाड़ शैली से संबंधित नहीं रखती, तो वह कौन है? बूंदी है, जो ढूंढाड़ से अपना कोई संबंध नहीं रखती है। आमेर, उनियारा और जयपुर ये सभी किससे हैं? ढूंढाड़ स्कूल से संबंध रखती है, तो यहां पर बूंदी जो है वो इसमें शामिल नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन, पाबूजी की फड़ सुनाते समय इस मुख्य वाद्य यंत्र का उपयोग होता है कि पाबूजी की फड़ सुनाते समय इनमें से कौन से वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पे आंसर बिल्कुल सही है, ए आंसर होगा, रावण हत्ता वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है, रावण हत्ता वाद्य यंत्र का प्रयोग होता है। देख लीजिए अपने चैनल पे ऐसा का ऐसा क्वेश्चन वहां पर दिया गया है, सेम क्वेश्चन आया बहुत से यहाँ पर, तभी मैं कहता हूं कि यहां से क्वेश्चन सौ प्रतिशत अपने चैनल से क्वेश्चन सौ प्रतिशत आएंगे। राजस्थान का वह स्थान जो पहले विराटनगर से जाना जाता था, जहां पर पांडवों ने अज्ञातवास का एक वर्ष भी बिताया था, आज किस नाम से जाना जाता है? तो वो बैराट के नाम से जाना जाता है। तो बी आंसर बिल्कुल सही होगा, जो किसी किसी जमाने में विराटनगर के नाम से पहचाना जाता था और अब वर्तमान में वो बैराट के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन दूसरी साइड में चलेंगे। राजस्थान के इनमें से किस शहर को बावड़ियों का शहर कहा जाता है? तो वह कौन है? बूंदी है दोस्तों। राजस्थान में बावड़ियों का शहर के लिए पहचान कौन कौन रखता है? बूंदी रखता है। ऐसा कैसा अपने चैनल से आया गया आया है, बिल्कुल अपने चैनल पे आप देख सकते हैं इतिहास के टॉपिक पर, और वहां पर आपको मिलेगा बूंदी। तो बूंदी है, उसको बावड़ियों के शहर के रूप में जाना जाता है। राजस्थान में ग्रीष्म उत्सव निम्न में से कहां पर मनाया जाता है? यह क्वेश्चन भी the same अपने चैनल से पूछा गया है और मैंने आपको याद होगा उस टाइम ये भी पूछा था कि कौन से महीने में मनाया जाता है, तो ये भी मैंने आपसे पूछा था। तो माउंट आबू है जहां पर राज्य में ग्रीष्म महोत्सव का आयोजन किया जाता है। तो बी डी आंसर यहाँ पे क्या होगा, बिल्कुल राइट होगा। ये क्वेश्चन देखिए, बहुत बार पहले एग्जाम में पहले ही पूछा चुका है, आज फिर से आ चुका है कि राजस्थान में तिलपट्टी के लिए वह स्थान जाना जाता है, तो वह ब्यावर का अजमेर है, जो तिलपट्टे के रूप में अपनी पहचान रखता है। ब्यावर अजमेर तिलपट्टे के रूप में अपनी पहचान रखता है। अगला क्वेश्चन, कौन सा लोक देवता को कौन से लोक देवता को ऊंटों के देवता के रूप में पूजा जाता है? तो वह कौन है? पाबूजी है। पाबूजी को क्या है? ऊंटों के देवता के रूप में पूजा जाता है। हाँ वैसा तो है बिल्कुल। चलिए अगला क्वेश्चन, पंडित जसराज गायकी से संबंधित हैं, कौन से घराने से संबंध रखते हैं? पंडित जसराज जो है वो मेवाती घराने से अपना संबंध रखते हैं। तो बी आंसर यहाँ पे बिल्कुल राइट होगा, मेवाती घराने से ये अपना संबंध रखते हैं। स्टेनोग्राफर का पेपर, उसी का पेपर हल करवा रहा हूं मैं, स्टेनोग्राफर का पेपर। जो दोस्त पहली बार जुड़ रहे हैं प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही अपने दोस्तों को एक एक बार शेयर कर दें और भी लोगों को यहाँ पर जोड़ने का प्रयास करें, क्योंकि जो एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है सेम पेपर की पीडीएफ आपके सामने है, इंग्लिश और हिंदी दोनों वर्जन आपके सामने दिए गए हैं। और साथ में मैं आपसे बार बार कह चुका हूं कि जो आपको लगे कि अपने चैनल से कौन सा क्वेश्चन आया तो आप लिखें कि ये क्वेश्चन अपने चैनल से आया है, पूरे पूरा नाम लिखें कि ये क्वेश्चन अपने चैनल से आया है। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर देखिए, जवाहर कला केंद्र राजस्थान में निम्न में से कहां पर स्थित है? तो जवाहर कला केंद्र है वो राजस्थान के कहां पे स्थित है? जयपुर जिले में स्थित है। तो यहां पे डी आंसर आप सभी दोस्तों का बिल्कुल क्या होगा? सही होगा। डी आंसर बिल्कुल राइट है। जवाहर कला केंद्र जयपुर, बहुत बार ये क्वेश्चन पहले पूछा जा चुका है, दोबारा रिपीट हो रहा बार बार। उदयपुर, भीलवाड़ा और चित्तौड़गढ़ में निम्न में से कौन सी बोली ज्यादातर बोली जाती है? तो उसमें मेवाड़ का क्षेत्र है, इसलिए यहां पर कैसी बोली बोली जाती है? मेवाड़ी बोली बोली जाती है। तो उदयपुर, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़ का एक क्षेत्र है, यहाँ पर मेवाड़ी बोली बोली जाती है, स्थानीय बोली के रूप में यहाँ पर पूछा गया क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन ये देखिए क्वेश्चन, दमना एक गहना है जो पहना जाता हो। नीचे लिखो कि ये क्वेश्चन अपने चैनल से आया है। दमना एक अंगुली का गहना है, अंगुली में पहने जाने वाला एक क्या है? गहना है। ये क्वेश्चन the same ऐसा का ऐसा उस टाइम भी आया था और आपको याद होगा मैंने कहा भी था उस टाइम कि आजकल एक संगीत भी चल रहा है, दामन वाला संगीत चल रहा है, उसी से मिलता जुलता नाम है, अंगुली का है बिल्कुल। अगला क्वेश्चन आपके सामने देखिए किससे संबंधित है। निम्न में से शिलालेख, प्रशस्ति और उनके वर्ष के सही जोड़े निम्न में से कौन से हैं? प्रशस्ति और उनके वर्ष के सही जोड़ों से संबंधित क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो देखिए दोस्तों यहां पर आपके सामने अचलेश्वर जो शिलालेख है वो सही है बिल्कुल, बारह सौ पिचासी में लिखा गया। उसके बाद में ये दिलवाड़ा शिलालेख है ये गलत है, और कुंभलगढ़ प्रशस्ति जो है ये चौदह सौ साठ में बिल्कुल सही है। तो जिस ऑप्शन में एक और तीन दिया गया है वो ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पे क्या राइट होगा। तो बी ऑप्शन यहाँ पे क्या है? राइट है, बिल्कुल हाथ की अंगुली में पहना जाता है, वो बिल्कुल आंसर सही था आपका। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, अगर नहीं करवाया हो तो मुझे बताएं, क्योंकि तीनों क्वेश्चन मैंने यहां पर दिए। निम्न युद्धों को ध्यान में रखकर उसके सही कालक्रम को व्यवस्थित कीजिए। इनमें से कौन सा युद्ध सबसे पहले हुआ था? तो हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? पंद्रह सौ छिहत्तर को हुआ था। खानवा का युद्ध कब हुआ था? पंद्रह सौ सत्ताईस को हुआ था। तराइन का दूसरा युद्ध कब हुआ था? ग्यारह सौ बानवे में हुआ था। तो सबसे पहले ऑप्शन आएगा यहां पर तीन, उसके बाद में कौन आएगा? दो, और उसके बाद में कौन आएगा? एक। तो ऑप्शन यहां पे बिल्कुल क्या होगा?
चित्तौड़ का विजय स्तंभ इनके द्वारा बनवाया गया था। दी सेम अपने चैनल से पूछा गया, बिल्कुल ये राइट है, यहाँ पर अपने चैनल से पूछा गया। महाराणा कुंभा जो है उनके द्वारा चित्तौड़ चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ का निर्माण करवाया गया। निकेश कुमार स्वागत आपका, आज आप भी जुड़ चुके हो और आपके आंसर का बिल्कुल क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल यहाँ पे सही है। राणा कुंभा यहाँ पे बी आंसर है, विजय स्तंभ का निर्माण करवाया गया मालवा विजय के उपलक्ष्य में। अगला क्वेश्चन, भरतपुर शहर की स्थापना निम्न में से किसके द्वारा की गई थी? तो भरतपुर शहर की जो स्थापना है वो महाराजा सूरजमल के द्वारा की गई है। ये आंसर बिल्कुल यहाँ पे क्या है, राइट होगा। और भरतपुर शहर की स्थापना करने वाले हैं महाराजा सूरजमल। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में ब्रिटिशों ने शासक हरबख्शपाल सिंह के साथ कहां पर संधि की थी? तो उन्होंने कहां पर संधि की थी? करौली में संधि की थी। तो डी आंसर यहाँ पे बिल्कुल क्या होगा, राइट होगा। अंग्रेजों ने अंग्रेजों ने वहां के करौली के शासक हरबख्शपाल सिंह के साथ क्या करी थी, संधि करी थी। तो डी आंसर यहाँ पे क्या होगा, सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपके सामने, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की संग्राम कहां से शुरू हुआ था? यानी अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है वो राजस्थान में कहां से शुरू हुई थी? तो उसका नसीराबाद अजमेर से इसकी क्या हुई थी, शुरुआत हुई थी। ये क्वेश्चन भी आप अपने चैनल से देख सकते हो, आपको वहां पर मिल जाएगा। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का जो वीडियो है उसमें दिया गया है। अगला क्वेश्चन, गुप्त सैन्य संगठन और भारत सभा की स्थापना। ये इतना क्वेश्चन अपने चैनल से आया है कि भारत सभा की स्थापना निम्न में से किसके द्वारा की गई थी? तो गोपाल सिंह खरबा और केसरी सिंह बारठ। इस क्वेश्चन का यहाँ पे आंसर क्या होगा, राइट होगा। ए आंसर बिल्कुल सही है। गुप्त सैन्य संगठन और भारत सभा की स्थापना करने वाले हैं गोपाल सिंह खरबा और केसरी सिंह बारठ। अगला क्वेश्चन देखिए, ट्रेंच कमीशन संबंधित है, ये मैंने समझाया भी था, मैं उसका स्क्रीनशॉट आपको भेज सकता हूं। ट्रेंच कमीशन निम्न में से किससे संबंध रखता है? तो यहां पे आंसर होगा बेंगू किसान आंदोलन से। कौन किससे है? बेंगू किसान आंदोलन से संबंध है ट्रेंच कमीशन का। मैंने लिखा भी था, तिथि भी लिखी थी और पूरा विस्तार से मैंने बताया भी था कि इसका गठन क्यों और कब और कैसे हुआ था। और ये क्वेश्चन the same अपने चैनल से पूछा जा चुका है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत से क्वेश्चन दोस्तों मैं बार बार आपको कहता हूं, मैं गारंटी से आपको कह रहा हूं कि यहां से चैनल में प्रत्येक एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं और चैनल को चले हुए कोई ज्यादा समय नहीं हुआ, छह महीने हुए हैं और छह महीनों में राजस्थान पुलिस और उससे पहले जयन की एग्जाम और आज फिर स्टेनोग्राफर की एग्जाम में हमारे क्वेश्चन आए हैं। क्वेश्चन देखिए सेम है, अपने पेपर से अपने चैनल से आया है। राजस्थान में भील और गरासिया लोगों को संगठित करने के लिए संप सभा की स्थापना निम्न में से किसके द्वारा की गई? तो गोविंद गिरी के द्वारा की गई। ए आंसर बिल्कुल अंबिका आपका यहाँ पे सही है, आंसर ए सही है। चलिए अगला क्वेश्चन है, राजस्थान दिवस मनाया जाता है। मेरा पहला ही पहला वीडियो है, मेरे चैनल का पहला वीडियो है जिसमें एक क्वेश्चन दिया गया है, राजस्थान दिवस मनाया जाता है, प्रतिवर्ष मनाया जाता है, कब? तीस मार्च को। और अभी आप मनाएंगे कुछ दिनों बाद, तीस मार्च को राजस्थान स्थापना दिवस मनाया जाता है। आप अगर विश्वास नहीं होता तो मेरे चैनल का जो पहला वीडियो मैंने डाला था उसमें ये क्वेश्चन दिया गया, याद है मुझे आज तक। अगला क्वेश्चन, राजस्थान के निम्नलिखित प्रजामंडलों पर विचार कीजिए, इनकी तिथियां बताने की कौन से प्रजामंडल की स्थापना कब हुई थी, उनके संबंध में आपको यहाँ पर जानकारी देनी है। तो देखिए आपको बता देता हूं दोस्तों किशनगढ़ जो प्रजामंडल है उसकी स्थापना सन उन्नीस सौ उनचालीस में हुई है, बांसवाड़ा प्रजामंडल की स्थापना सन उन्नीस सौ तैंतालीस में हुई है और जयपुर प्रजामंडल की स्थापना सन उन्नीस सौ इकतीस में हुई है। अब आपको इस स्थापना के अनुसार सही कालक्रम के अनुसार इसको क्या करना है, व्यवस्थित करना है। तो जिस ऑप्शन सही है यहाँ पर आंसर बिल्कुल राइट है। चलिए अगले क्वेश्चन का जवाब दीजिए फटाफट। राजस्थान का एकीकरण कितने चरणों में पूरा हुआ? ये क्वेश्चन भी अपने चैनल से आया, दी सेम दिया हुआ है। राजस्थान के एकीकरण का वीडियो देख लेना, उसमें जितने क्वेश्चन है उसमें मिल जाएगा आपको। कितने चरणों में पूरा हुआ है? सात चरणों में पूरा हुआ है। सुनील सुनील ममता आपका आंसर बिल्कुल सही है, यहाँ पर डी आंसर है कि सात चरणों में राजस्थान का एकीकरण पूरा हुआ है। और फिर से देखिए अगला क्वेश्चन राजस्थान की जनजातियों से संबंधित है और अपने चैनल से दी सेम आया, मैंने दिया है कि कु संबंधित है। कु क्या है? कु अथवा मैंने लिखा था टापरा, कु या उसको क्या कहते हैं, टापरा कहते हैं। तो भील जनजाति के घरों से घरों को कहा जाता है कु अथवा टापरा कहते हैं। बिल्कुल ए आंसर बिल्कुल यहाँ पे क्या है, राइट है। राज प्रणाली को प्रारंभ करने वाला राजस्थान भारत का राज्य है। कौन सा राज्य? तो ये भारत का पहला राज्य है जिसने त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत करी थी दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में। और कहां से शुरू करी है? राजस्थान के नागौर जिले से शुरुआत करी थी। तो ये क्वेश्चन किसी न किसी रूप में प्रत्येक एग्जाम में पूछा जा चुका है, पहला स्थान है। अगला क्वेश्चन, मुख्यमंत्री का सात सूत्री जो कार्यक्रम है दोस्तों ये नारी सशक्तिकरण से संबंध रखता है। डी आंसर होगा नारी सशक्तिकरण, डी होगा सात सूत्री कार्यक्रम से संबंधित। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने, राजस्थान का कौन सा शहर विश्व में रत्न बाजार के लिए प्रसिद्ध? अपने चैनल से सेम आया है, सेम आया। राजस्थान का कौन सा शहर जिसको अपन क्या कहते हैं, जहां पर हीरे जवाहरात की अंतर्राष्ट्रीय मंडी भी स्थित है वहां पर, और वो राजस्थान का कौन है? जयपुर है, जो रत्न बाजार के लिए विश्व प्रसिद्धि पहचान रखता है। ए आंसर यहाँ पे बिल्कुल क्या है, राइट है। मिलाइए इनको, मिलाइए क्या है, पशु प्रजनन केंद्र, और एक तरफ नस्ल दी गई है कि एक तरफ कौन सी नस्ल का पशु प्रजनन केंद्र कहाँ पे है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर डग जो है उसका कहाँ पर है, मालवी, मालवी जो नस्ल है उसका प्रजनन केंद्र है। और चंदन जो है वो किससे संबंधित है, थार पारकर से। और नोहर में किसका है, राठी गाय का क्या है, नस्ल सुधार कार्यक्रम है। तो देख लीजिए आप यहाँ पर एक में क्या दिया गया है, सी, मिलाइए यहाँ आप इसे, यहाँ पर एक में सी है डग मालवी, तो एक में सी यहां पर भी दिया गया है। उसके बाद में चंदन जो है वो कहां पे, थार पारकर, दो में क्या है बी, नोहर राठी गाय के लिए है तो क्या है ए। तो आंसर यहां पे बिल्कुल क्या निकल के आया है, ए आंसर बिल्कुल राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन दीजिए जवाब।
लास्ट क्वेश्चन है, शेखावाटी ब्रिगेड का मुख्यालय निम्न में से कहां पर स्थित है? तो शेखावाटी ब्रिगेड का मुख्यालय राजस्थान के झुंझुनू जिले में स्थित है। तो दोस्तों ये थी स्टेनोग्राफर की एग्जाम की आंसर में इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे गए। मैं दावे के साथ कहता हूं कि अपने यहां से कितने क्वेश्चन आए हैं मैंने तो काउंट नहीं किया, अगर आपने में से किसी ने काउंट किए तो मुझे बता सकते हैं, लेकिन मैं कहता हूं कि यहां पर निन्यानवे परसेंट जो क्वेश्चन जीके के करंट को छोड़ दीजिए, उसके बाद जो जीके क्वेश्चन है वो लगभग अपने चैनल से यहां से पूछे जा चुके हैं। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आप यहां पर जुड़े रहे और मिला लीजिए इसे। और भी आंसर की यहां पर आएगी। महावीर सिंह दुलचास का है कि कांग्रेचुलेसन, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए thank you दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। क्वेश्चन आपको कैसे लगे बताएं मुझे जल्दी से। Sports king zero point six zero point six स्वागत आपका, आप जुड़े हैं यहाँ पर। दिनेश भाई मली है, सभी यहीं से हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ सर, ऑलमोस्ट क्वेश्चन आपके चैनल से आए हैं बिल्कुल। कुमार सज्जन गुड नाइट आपको भी। रिया रॉयल अच्छे थे सारे, बिल्कुल आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और शेयर कर दे अपने दोस्तों को, शेयर कर दें, उनको शेयर कर दें, क्योंकि बहुत से लोगों ने स्टेनोग्राफर की एग्जाम दी है, उनको ये आंसर की मिल जाए। प्रियंका मार्बल कुमावत बहुत बहुत धन्यवाद। गरिमा शर्मा आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सुनीता आपका धन्यवाद। अंबिका बहुत बढ़िया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो चलो दोस्तों आज के सिर्फ इतना ही, thank you, जय हिंद जय भारत। कल मिलेंगे फिर सवा आठ बजे Rajasthan GK के क्वेश्चन लेकर।